स्वागत है आपका Abhiclassesdoubt में। और आपका प्रश्न है कि कभी श्वेत यानी सफेद रंग का तो कभी रंगीन यानी अलग-अलग रंग के पताकाओं का फहराना किन अलग-अलग अवसरों की ओर संकेत करता है। तो इस सवाल का जवाब लिखेंगे कि लेखिका मधु कांकरिया ने यात्रा वृत्तांत साना साना हाथ जोड़ी, ये कहानी का नाम है, के माध्यम से अपने यात्रा का संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत करती है। एक वक्त यम यूमयांग के रास्ते में उन्होंने एक निर्जन जगह पर कई पताकाएं देखी। पताकाएं क्या होता है? कुछ नहीं बल्कि एक लंबा सा खंभा होता है और उसमें क्या होता है, झंडा लगा होता है। ये आम झंडा के मुकाबले दूसरे तरह का होता है, ये बहुत ही लंबा होता है। जैसे कि आप अगर कोई भी झंडा, जैसे बजरंगबली का झंडा देखें, ध्वज कुछ इस प्रकार से होता है, परंतु ये दो ध्वज है बजरंगबली का, ये एक लंबी खंभा में सिर्फ ऊपर में ही ध्वज रहता है। लेकिन पताकाओं की अगर हम बात करें तो ये जो है पताकाएं ये नीचे तक इस तरह से फहरती रहती है, इन्हें हम पताकाएं कहते हैं। तो ये जो पताकाएं हैं कभी श्वेत कभी रंगीन दिखता था। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि एक वक्त जब वो यूमयांग के रास्ते में उन्होंने एक निर्जन, एक ऐसा जगह जिसमें कोई भी व्यक्ति नहीं हो, उसे निर्जन जगह कहते हैं, मतलब खाली, वहां पर कई पताकाएं देखी जिसे देखकर वह सोचने में मजबूर हो गई। एवं जितेन नार्गो जो उनका गार्ड था, जो उनको गाइड कर रहा था कि कहाँ घूमना है, उनसे सवाल पूछा तो वो बताएं कि जो श्वेत पताकाएं हैं वे कहते हैं कि जब किसी बुद्धिस्ट की मृत्यु होती है तो शहर के बाहर किसी निर्जन स्थान पर मंत्र लिखी 108 श्वेत पताकाएं गाड़ दिए जाते हैं और ये पताकाएं प्रायः शांति के लिए होते हैं। उसी प्रकार से अगर रंगीन पताकाएं की बात करें तो ये पताकाएं किसी शुभ कार्य के शुभारंभ पर गाड़ा जाता है ताकि कार्य कुशलतापूर्वक संपन्न हो सके। ये रंगीन पताकाएं उन कार्यों के लिए शुभ का प्रतीक माना जाता है। इस प्रकार ये दो पताकाओं से यह बात स्पष्ट होता है। ये था आपके सवाल का जवाब। और ऐसे ही सवालों के जवाब के लिए चैनल को Subscribe कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।